फ्रेंड, मेरा नाम है अवधेश और आज मैं लेकर आया हूँ बुकर प्राइज़ की फुल लिस्ट, जिसमें 1969 से लेकर अब तक की पूरी लिस्ट है, जिसमें हम डिस्कस करेंगे कि किस ईयर में किस आर्थर को किस टाइटल के लिए किस जेनर और किस कंट्री में ये बुकर प्राइज़ अवार्ड दिया गया था, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट फ्रेंड्स होने वाला है ये टॉपिक। बुकर प्राइज़ से एग्ज़ाम में क्वेश्चन पूछे ही जाते हैं और ये सेक्शन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है हमारे एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से। तो बुकर प्राइज़ के बारे में थोड़ा सा हम समझ लेते हैं फ्रेंड पहले, इसके बाद हम लिस्ट को डिस्कस करेंगे। 1969 से लेकर अभी तक जितने भी बुकर अवार्ड मिले हैं, किस कंट्री के ऑथर को मिले हैं, किस वर्क के लिए मिले हैं और कौन कौन से टाइप का जेनर था, मतलब नॉवेल था, historical novel, experimental novel, short story था या फिलोसॉफिकल नॉवेल था या मैजिक रियलिज्म था, बायोग्राफिकल नॉलेज था, मिस्ट्री नॉवेल, कॉमिक नॉवेल, बहुत तरी-, तरीके के जो वर्क थे स्पेशली नॉवेल के लिए ही दिया जाता था, लेकिन उस नॉवेल में भी कौन-कौन सा नॉवेल होता था, उन सभी चीज़ों के बारे में फुल डिटेल में डिस्कस करेंगे। और यकीन मानिए कि ये एक ऐसी वीडियो है जिसमें सिर्फ आप एक वीडियो में पूरा बुकर प्राइज़ की लिस्ट देख रहे हैं और इस वीडियो को अगर आप एक बार देख लेते हैं तो आपका पूरा बुकर प्राइज़ यानी कि वन टू फाइव क्वेश्चन जो एग्ज़ाम में बुकर प्राइज़ से आते ही आते हैं, यानी कि उस नॉवेल के बारे में पूछ लिया जाता है या उसकी टाइटल पूछ ली जाती है या फिर उसके आथर के विषय में पूछा जाता है। या बात करें कि जो 1969 में पी एच न्यूबाई को बुकर प्राइज़ अवार्ड दिया गया था, वो पी एच न्यूबाई किस कंट्री से हैं, बताइए। अगर नहीं पता है तो अब की वीडियो में, इस वीडियो में बिल्कुल क्लियर होने वाला है कि जो फर्स्ट बुकर प्राइज़ दिया गया था 1969 में पी एस न्यूबाई को, वो किस कंट्री से थे, उसके, उनके वर्क का क्या नाम था। या फिर अगर ये बात करें कि संत पॉ-, जो पॉल स्कॉट थे, उनको किस वर्क के लिए बुकर प्राइज़ दिया गया था। चलिए, ये सब चीज़ें इंपॉर्टेंट हैं। इंडिया के पहले, इंडिया के पहले वो कौन से आर्थर थे, कौन से ऑथर थे जिनको बुकर प्राइज़ दिया गया था। फ्रेंड, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इन सभी चीज़ों के बारे में डिस्कस करने वाले हैं कि इंडिया के कौन से आर्थर थे, सलमान रुश्दी थे, कब मिला था उनको, 1981 में मिला था। इन सभी चीज़ों के बारे में, किस वर्क के लिए, मिड राइट चिल्ड्रन के बारे में। तो फ्रेंड, बुकर प्राइज़ की पूरी फुल लिस्ट मैं डिस्कस करने वाला हूँ, इसलिए मैं चाहता हूँ कि इस वीडियो को आप पूरा देखें, क्योंकि ये चैप्टर अगर आप English literature के रियल स्टूडेंट हैं, आप English literature पढ़ते हैं, तो मुझे नहीं लगता कि आप इस वीडियो को छोड़ के जाने वाले हो बीच में, क्योंकि बुकर प्राइज़ से क्वेश्चन आते ही आते हैं और बहुत इंपॉर्टेंट। बुकर प्राइज़ का मतलब एक प्राइज़ है, इसके बारे में मैं अभी पूरा डिटेल में पढ़ रहा हूँ यहाँ पे।
और जब किसी को कोई प्राइज़ मिलता है, कोई अवार्ड मिलता है, तो निश्चित रूप से उसने कोई ना कोई अच्छा काम किया है। तो चलिए, अभी तक मेरे इतने डिस्कशन में आपके ये समझ में आ गया होगा कि बुकर प्राइज़ जो है 1969 से लेकर अभी तक की पूरी लिस्ट डिस्कस होने वाली है इस वीडियो में। तो सबसे पहले हम ये पढ़ लेते हैं कि बुकर प्राइज़ क्या है। सबसे पहले मैंने ऊपर लिखा बुकर प्राइज़, इसके बाद लिखा the prize has been awarded each year since 1969 to the best full length novel. यानी कि ये जो प्राइज़ है ये अवार्ड किया जाता है, मतलब ये दिया जाता है, पुरस्कृत किया जाता है कब से? 1969 से। किस लिए? Best original full length novel, जो बेस्ट होता है, ओरिजिनल होता है, फुल लेंथ का नॉवेल होता है, रिटेन इन English लैंग्वेज, जो English लैंग्वेज में लिखा जाता है by a citizen of Commonwealth of Nations, Commonwealth of Nations या फिर रिपब्लिक ऑफ आयरलैंड के ऑथर के द्वारा लिखा गया English का वो वर्क होता है जो full length best original full length novel होता है, उसके लिए बुकर प्राइज़ दिया जाता है। इस चीज़ को बहुत थोड़ा आसान भाषा में समझिए कि यह जो प्राइज़ है, ये उपहार है, ये गिफ्ट है, ये सम्मान है, 1969 से दिया जाता है, जो एग्ज़ाम में पूछा जा सकता है कि बुकर प्राइज़ शुरू कब किया गया। तो क्वेश्चन ये बनता है कि सिक्सटीन, इसका आंसर होगा कि सिक्सटीन नाइन में, सिक्सटी नाइन में, नाइनटीन सिक्सटी नाइन में ये अवार्ड शुरू किया गया। किस किस चीज़ के लिए शुरू किया गया? जो best original full length novel होता था, English लैंग्वेज में लिखा जाता था, और वो कॉमनवेल्थ नेशंस या रिपब्लिक ऑफ आयरलैंड के लोगों के द्वारा लिखा जाता था, ऑथर्स के द्वारा लिखा जाता था। सिर्फ इनके लिए जो है बुकर प्राइज़ दिया जाता था। लेकिन 2014 में, 2014 से, 2014 से it was opened for the first time to any work published in the United Kingdom. मतलब 2014 से, 2014 से क्या हुआ कि ये सभी के लिए पहली बार ओपन कर दिया गया, ओपन कर दिया तब से। Work published in United Kingdom and written in United Kingdom में लिखी गई किसी भी English लैंग्वेज के लिए जो कि बेस्ट हो, अच्छा हो, उसके लिए ये देना शुरू किया गया। Not translated in into English, not translated into का मतलब लिखी गई हो, रिटेन इन हो, ट्रांसलेटेड ना हो, ऐसे वर्क के लिए बुकर प्राइज़ दिया जाना सुनिश्चित किया गया, मतलब देना शुरू किया गया। कब से? 2014 से। एक क्वेश्चन ये आएगा कि बुकर प्राइज़ देना, दिया जाना शुरू कब किया गया? 1969 से। पहले बुकर प्राइज़ किसको मिला था? ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। पी एच न्यूबरी को मिला था। किस कंट्री के थे? यूनाइटेड किंगडम के थे। नॉवेल का नाम क्या था? Something to answer for, something to answer for उसका उस टाइटल का नाम है, उस नॉवेल का नाम है। ठीक फ्रेंड्स, तो 1690 में नाइन, 1969 के बात कर लिए हम, वहाँ से स्टार्ट होता है, और 2014, 1969 से लेकर एक बार सिर्फ और एक बार बताएंगे कि 1969 में जब शुरू किया गया तो सिर्फ कॉमनवेल्थ नेशंस और रिपब्लिक आयरलैंड के लिए ही दिया जाता था, लेकिन 2004 से सभी यूनाइटेड किंगडम में पब्लिश होने वाले वर्क जो लिखे गए हों, ट्रांसलेट न किए गए हों, इंग्लिश लैंग्वेज के वर्क के लिए बुकर प्राइज़ दिया जा रहा था, दिया जाता है। फ्रेंड्स, अभी तक आपको इतना समझ में आया होगा कि बुकर प्राइज़ क्या होता है, क्यों दिया जाता है, किस वर्क के लिए दिया जाता है। अब फ्रेंड्स, हम बात करेंगे पूरी की पूरी लिस्ट के बारे में, और मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि आप पूरी लिस्ट एक बार ज़रूर देखें, उसमें आपको पता चलेगा कि फर्स्ट इंडियन कौन थे, फिर सेकंड कौन था, फिर थर्ड कौन था, ऑस्ट्रेलिया के कौन थे, यूनाइटेड किंगडम के कौन थे, कैनेडिया, नाइजीरिया, कनाडा, इन सब के कौन-कौन से आथर थे, इन सभी के बारे में क्वेश्चन पूछा ही जाता है। Hello friends, welcome you all on A S P means Alka study point. Friends, आज की ये टॉपिक हमारी बहुत इंपॉर्टेंट है, और अगर आपको ये लगता हो कि ये वीडियो सच में बहुत अच्छी है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को दबा दें, ताकि आगे जैसे कि मैं पुलित्जर अवार्ड की वीडियो लेकर आने वाला हूं तो उसके, उसका नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए, सबसे पहले आप उस वीडियो को देख पाएँ। वीडियो अच्छी लग रही हो तो उसको लाइक भी कर दें। चलते हैं अब लिस्ट पर फ्रेंड्स। फ्रेंड्स, ये रही लिस्ट आपके सामने। इसमें हम आपको दिखा दें, सबसे पहले जो फर्स्ट कॉलम में रहेगा वो ईयर, सेकंड कॉलम में ऑथर, थर्ड कॉलम में टाइटल यानी नॉवेल, और वो उस टाइटल का जो जेनरा है वो कौन सा है और वो किस कंट्री के थे जिनको बुकर प्राइज़ दिया गया था। फ्रेंड, ये चीज़ आप पहले से याद करिए कि ये ईयर है, इस ये ऑथर का नेम है, ये टाइटल है और ये जेनरा का नाम है और ये कंट्री है। इस चीज़ों को कंफर्म करने के बाद अब हम डिस्कस करने वाले हैं सभी। चलिए अब हम जान लेते हैं कि किसको मिला था। तो सबसे पहला जो बुकर प्राइज़ दिया गया था वो सिक्सटीन, नाइनटीन सिक्सटी नाइन में दिया गया था। ठीक फ्रेंड, 1969 में दिया गया था। किसको दिया गया था? पी एच न्यूबाई को दिया गया था। किस वर्क के लिए, के लिए दिया गया था? समथिंग टू आंसर फॉर। किस वर्क के लिए? समथिंग टू आंसर फॉर के लिए। नॉवेल था। ये कहाँ के थे? पी एच न्यूबाई कहाँ के थे? यूनाइटेड किंगडम के थे। एक बार रिवाइज कर लीजिए इसको फटाफट। सिक्सटीन सिक्सटी नाइन में यानी कि 1969 में किसको मिला था? पी एच न्यूबाई को मिला था। कौन सा वर्क था? Something to answer for, novel था, यूनाइटेड किंगडम के थे। ये सभी बुकर प्राइज़ में ये वाला ज़्यादा इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि ये फर्स्ट थे और फर्स्ट बहुत ज़्यादा बार पूछा जाता है। फर्स्ट के साथ साथ सेकंड भी पूछा जाता है। एक चीज़ तो आप कंफर्म कर लीजिए कि लगभग हर एक ईयर ये दिया जाता था, सभी ईयर, तो year one by one, one by one दिया जा, जाता था।
अब 1969 के बाद 1970 में मिला था बर्निस रूबेंस को। किसको मिला था? बर्निस रूबेंस को। किस वर्क के लिए? दी इलेक्टेड मेंबर्स को, इलेक्टेड मेंबर्स के लिए। ये भी नॉवेल था और ये भी, अ, बर्निस रूबेंस कहाँ थे, के थे? यूनाइटेड किंगडम के ही थे, यूके के ही थे। तो पहला 1969 में पी एच न्यूबाई को समथिंग टू आंसर फार के लिए यूनाइटेड किंगडम के थे। फिर 1970 में बर्निस रूबेन, बर्निस रूबेंस को मिला था इलेक्टेड, दी इलेक्टेड मेंबर्स के लिए, ये भी यूनाइटेड किंगडम की थी। 1970 में रेस्ट्रो, रेट्रोस्पेक्टिव अवार्ड दिया गया आई जी फरेल को। 1970 में ही आई जी फरेल को दिया गया किस वर्क के लिए? ट्रबल्स के लिए। नॉवेल था ये, यूनाइटेड किंगडम आयरलैंड से थे, यूनाइटेड किंगडम आयरलैंड से थे। फिर इसके बाद 1971 में वी एस नायपॉल को दिया गया। किस वर्क के लिए दिया गया? इन ए फ्री स्टेट के लिए। वी एस नायपॉल को 1971 में किस वर्क के लिए दिया गया था? इन ए फ्री स्टेट के लिए। ये क्या था? शॉर्ट स्टोरी था। ये कहाँ के थे? United Kingdom Trinidad and Tobago, ये इनकी कंट्री का नाम है। ठीक फ्रेंड्स, तो अभी तक हमने इतने लोगों को डिस्कस कर लिया। अब चलते हैं 1972 पर। 1972 में बुकर प्राइज़, बुकर प्राइज़ दिया गया। स्टार्ट कब किया गया था? 1969 से। पहले किसको दिया गया था फ्रेंड्स? पी एच न्यूबाई को। किस वर्क के लिए? समथिंग टू आंसर फार के लिए दिया गया था। सेकंड वाला किसे दिया गया था? बर्निस रूबेंस को। भूल गए क्या इतनी जल्दी? सेकंड वाला कब दिया गया था? 1970 में दिया गया था, बर्निस रूबेंस को दिया गया था। किस वर्क के लिए? द इलेक्टेड मेंबर्स के लिए दिया गया था, है ना फ्रेंड। चलिए यहाँ पर जो जी कोई वर्क है, ये जॉन बर्गर जी, इसको थोड़ा सा आप लोग विकीपीडिया पे चेक कर लीजिएगा, यहाँ पर ये मिसप्रिंट हो गया है। अब देखते हैं ये जो था एक्सपेरिमेंटल नॉवेल था जी, जॉन बर्जर का जो जी था एक्सपेरिमेंटल नॉवेल था, ये भी यूके के ही थे, यूनाइटेड किंगडम के थे। इसके बाद मिला था 1973 में जे जी फरेल को। किसको? 1973 में जे जी फरेल को मिला था। कौन सा वर्क था? The seize of Krishnapur. कई बार इसी तरह से पढ़ेंगे तभी याद होगा। The siege of Krishnapur novel था, यूनाइटेड किंगडम आयरलैंड के थे। 1973 में जी जे जे जी फरेल, जे जी फरेल को the siege of Krishnapur Booker award दिया गया। नाइन बुकर अवार्ड 1974 किसे दिया गया? बुकर अवार्ड 1974 किसो, किसको दिया गया? तो एक थे नदीन गॉर्डिमर और एक थे स्टैनले मिडल्टन। नदीन गॉर्डिमर और स्टैनले मिडल्टन को दिया गया। एक जो नदीन गॉर्डिमर का गॉर्डिमर का वर्क था, उस वर्क का नाम था कंजर्वेशनिस्ट। कौन से वर्क के लिए? नदीम गार्डी, नदीन गार्डीमर को किस वर्क के लिए दिया गया था? दी कंजर्वेशनिस्ट के लिए। और स्टेनले मिडल्टन को दिया गया था हॉलीडे के लिए। दोनों का वर्क क्या था? नॉवेल ही था, लेकिन नदीन गार्डिमर कहाँ के थे? साउथ अफ्रीका के थे। और स्टेनले मिडल्टन कहाँ के थे? यूनाइटेड किंगडम के थे। फर्स्ट कौन थे? सिक्सटी, नाइनटीन सिक्सटी नाइन में पी एच न्यूबाई। इसी वीडियो में बार बार पूछ के आपको इतना तो याद करवा ही दूंगा। चलते हैं अब नेक्स्ट ईयर में, और वो ईयर है 1975 में। 1975 में किसको दिया गया था? रूथ परवार झाबवाला। रूथ परवार झाबवाला को बुकर प्राइज़ अवार्ड दिया गया था हीट एंड डस्ट के लिए। मैं जो 5000 क्वेश्चन आंसर सीरीज़ फ्रेंड करवाया हूँ, उनमें रूथ परवार झाबवाला को डिटेल में डिस्कस किया हूँ, उनके सभी वर्क के बारे में, इनकी बायोग्राफी के बारे में। और हीट एंड डस्ट के लिए 1975 में इन्होंने जो ये बुकर अवार्ड जीता था, इसके विषय में भी हिस्टोरिकल नॉवेल था ये, और ये थे यूके जर्मनी से थे। ठीक फ्रेंड, तो रूथ परवार झाबवाला को देखने के लिए जो 5000 क्वेश्चन आंसर की सीरीज़ मैंने करवाई है, उसको भी आप जाकर वीडियो देख सकते हैं। फ्रेंड, अगर अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो प्लीज़ इसको लाइक कर दीजिए। चलते हैं, देखते हैं 1976 में किसको मिला? डेविड स्टोरी को। किसको मिला? डेविड स्टोरी को मिला। किस वर्क के लिए? सेवाइल के लिए। नॉवेल था ये, कहाँ के थे? यूनाइटेड किंगडम के थे। 1976 में डेविड स्टोरी को, इतना तो लर्न करना, फर्स्ट थ्री लाइन तो बहुत, फर्स्ट थ्री कॉलम बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। 1976 में किसे मिला? डेविड स्टोरी को। किस वर्क के लिए? सेवाइल के लिए। किस वर्क के लिए? सेवाइल के लिए। 1977 में किसको बुकर प्राइज़ दिया गया? पॉल स्कॉट को। किसको दिया गया? पॉल स्कॉट को दिया गया। ठीक है, किस वर्क के लिए दिया गया? सेइंग ऑन। किस वर्क के लिए दिया गया फ्रेंड? सेइंग ऑन के लिए दिया गया। चलिए अब चलते हैं नेक्स्ट 1978। 1978 में किसे दिया गया था? इरिस मुर्डॉक। ये बहुत पूछा जाता है। The sea, the sea philosophical novel है ये, आयरलैंड यूनाइटेड किंगडम के थे। 1978 में बुकर प्राइज़ मिला था इरिस मुर्डॉक को, the sea, the sea philosophical work है फ्रेंड। ठीक, चलते हैं अब 1979 में किसको मिला था? पेनिला फिट्जेराल्ड को। किस वर्क के लिए? ऑफशोर के लिए। ये नॉवेल था, यूनाइटेड किंगडम के थे। 1979 में किसको मिला? पेनिला फिट्जेराल्ड को मिला था। अब नेक्स्ट ईयर की अगर बात करें 1980 की, 1980 विलियम गोल्डिंग को मिला था। ये क्वेश्चन आता है, ये क्वेश्चन पूछा जाता है। ये है Rites of Passage, Rites of Passage UK के थे ये, नॉवेल था ये। और रीट्स ऑफ पासेज किसने लिखा था? विलियम गोल्डिंग ने लिखा था। विलियम गोल्डिंग को 1980 में बुकर प्राइज़ अवार्ड दिया गया था। 1980 के बाद 1981 में सलमान रुश्दी, ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है फ्रेंड। ये देखिए ब्रेकिंग न्यूज़, ब्रेकिंग न्यूज़ तो 1981 में ही ये आ गया था, आया रहा होगा न्यूज़ चैनल पे, बीबीसी लंदन या जो न्यूज़ वहाँ चलते रहे होंगे उस समय। तो 1891 में सलमान रुश्दी इंडिया के पहले ऐसे आथर थे जिनको बुकर प्राइज़ के लिए नॉमिनेट किया गया था, और केवल नॉमिनेट नहीं बल्कि उनको प्राइज़ दिया भी गया था। 1981 में किसे? सलमान रुश्दी को। ये क्वेश्चन इंडिया में तो पूछा ही जा सकता है, चाहे नेट हो, जेआरएफ हो या और भी केवीएस या अपर लेवल के एग्जामिनेशन जो भी हों, उनमें टीजीटी पीजीटी में भी पूछा जा सकता है। टीजीटी में नहीं लेकिन पीजीटी में पूछा जा सकता है कि 1981 में किसको, इंडिया के किस राइटर को बुकर प्राइज़ दिया गया, या फिर ये पूछा जाएगा कि 1981 में सलमान रुश्दी को जो बुकर प्राइज़ अवार्ड दिया गया था वो किस वर्क के लिए, लिए दिया गया था, तो मिडनाइट चिल्ड्रन के लिए फ्रेंड इनको दिया गया था। किस वर्क के लिए? मिडनाइट चिल्ड्रन के लिए। ये मैंने इसलिए हाईलाइट कर दिया क्योंकि यहाँ से तो क्वेश्चन पूछे ही जाने हैं और ये बहुत इंपॉर्टेंट है। एक फर्स्ट वाला बुकर प्राइज़ का जो 1969 में मिला था पी एच न्यूबाई को समथिंग टू आंसर फार के लिए मिला था, और दूसरा सलमान रुश्दी को 1981 में मिला है मिडनाइट चिल्ड्रन के लिए। ये मैजिक रियलिज्म है, इससे क्वेश्चन पूछा ही जाना है, पक्का आएगा। 1982 में थॉमस कर्नेल थे, एक थॉमस can, Keneally, Thomas Keneally थे, इनको मिला था आ, किस वर्क के लिए बुकर प्राइज़ मिला था इनको? शिंडलर्स आर्क, शिंडलर्स आर्क के लिए इनको मिला था। बायोग्राफिकल नॉवेल है, ऑस्ट्रेलिया के ये थे। कौन थे? थॉमस कीनली, कीनली, इन लोगों का नाम भी बड़ा टेढ़ा होता है। 1982 में थॉमस कीनली को शिंडलर्स आर्क के लिए बुकर प्राइज़ दिया गया। अगला बुकर प्राइज़ 1983 में जब इंडिया ने वर्ल्ड कप जीता था, वही कुछ टाइम था ना, 1983 में जीते थी इंडिया पहली बार वर्ल्ड कप। अच्छा, 1983 में जे, जे एम कोई कोइटजी, जे एम कोइटजी जो कि साउथ अफ्रीका के थे, इनको बुकर प्राइज़ दिया गया किस वर्क के लिए? Life and times of Michael Kay, life and times of Michael Kay के लिए माइकल जे एम कोइटजी को 1983 में जब इंडिया वर्ल्ड कप जीती थी तो ये बुकर प्राइज़ पाए थे। मतलब इन दोनों का कोई लिंक नहीं है, उसी तरह से मैं बता रहा हूँ थोड़ा सा। 1984 में अनीता 1984 में अनीता ब्रूकनर को Hotel du Lac, Hotel du Lac novel के लिए 1984 में, 1984 में अनीता ब्रूकनर, ब्रूकनर को दिया गया था ये अवार्ड। और 1985 में दिया गया था केरी हल्मी को, 1985 में केरी हल्मी को दिया गया था। ये किस वर्ग के लिए? The bone people, mystery novel ये है। कौन सा नॉवेल है? मिस्ट्री नॉवेल है। कहाँ की थी केरी, केरी हल्मी? कहाँ, कहाँ की थी? न्यूजीलैंड की थी। फ्रेंड इसको याद करना बहुत ज़रूरी है, अगर याद नहीं हो रहा है तो कम से कम 2 से 3 बार आप पढ़ेंगे, ऑटोमेटिकली आपको समझ में आ जाएगा, याद हो जाएगा। 1986 में किंग्सले एमिस को किस वर्ग के लिए बुकर प्राइज़ दिया गया? द ओल्ड डेविल्स के लिए। कैसा वर्क था? कॉमिक नॉवेल था। ये कहाँ के थे? कौन? किंग्सले एमिस कहाँ के थे? यूनाइटेड किंगडम के थे फ्रेंड, यूनाइटेड किंगडम के थे। 1986 में इन्हें बुकर अवाई, अ, बुकर अवार्ड दिया गया किस वर्ग के लिए? द ओल्ड डेविल्स के लिए। पुराना शैतान, ओल्ड डेविल्स। चलते हैं अगले बुकर प्राइज़ के बारे में देख लेते हैं। 1987 में जो पेनिलप लिवली, पेनिलप लिवली जो थे, इनको मून टाइगर के लिए बुकर प्राइज़ दिया गया। मून टाइगर के लिए पेनिलप लिवली मून टाइगर के लिए 1987 में इनको बुकर प्राइज़ दिया गया। 1987 के बाद 1988 में पीटर कैरी को, पीटर कैरी को अवार्ड दिया गया बुकर प्राइज़। किस वर्ग के लिए? Oscar and Lucinda, Oscar and Lucinda के लिए ये वर्ग, ये बुकर प्राइज़ दिया गया था। हिस्टोरिकल नॉवेल था, ऑस्ट्रेलिया के थे। कौन ऑस्ट्रेलिया के थे? Peter Carey. कौन थे? पीटर कैरी थे, ऑस्ट्रेलिया के थे। हिस्टोरिकल नॉवेल उन्होंने लिखा था। कौन सा नॉवेल लिखा था? Oscar and Lucinda. Oscar and Lucinda कब? एटीन, नाइनटीन एटी एट में, एटी एट में, ठीक। और 89 में फ्रेंड मिला था काजुओ इशिगुरो को। नाम कितना, काजुओ इशिगुरो, यहाँ इंडिया में नाम रख लिया जाएगा तो इनकी मम्मी नाम ले ही नहीं पाएंगे। अब ले सकती हैं नहीं नहीं जो मम्मी यहाँ है। 1989 काजुओ इशिगुरो, कुछ नई वाले भी नहीं ले पाएंगे, पापा भी नहीं ले पाएंगे। 1989 काजुओ इशिगुरो, कहीं एकर का मतलब होता है। 1989 में काजुओ इशिगुरो को बुकर प्राइज़ दिया गया 89 में। किस वर्ग के लिए? The remains of the day, historical novel था, यूनाइटेड किंगडम।
यूके के थे ये। 1990 में ए एस बेयाट को पोसेशन के लिए वर्क दिया गया। 1990 में ए एस बेयाट को लिए, के लिए, ए एस बेयाट को पोसेशन के लिए बुकर प्राइज़ दिया गया। ये भी यूके के थे, हिस्टोरिकल नॉवेल था। अब यहाँ देखते हैं 1991 बेन ओकरी को, 1991 बेन ओकरी को दी फेमिस्ड रॉड, 1991 में बेन ओकरी को दी फेमिस्ड रॉड मैजिक रियलिज्म था, नाइजीरिया के ये थे बेन ओकरी, इसीलिए नाम ही नाइजीरिया वाला इतना टफ है। 1991 में बेन ओकरी को the Famished Road magic realism के लिए बुकर प्राइज़ दिया गया। और अब नंबर है इस पेज के लास्ट 1992 में किसको बुकर प्राइज़ दिया गया? 1992 में हमें से बहुत लोगों का बर्थ ईयर भी है। 1992 में माइकल ओंडाटजी, माइकल ओंडाटजी को मिला था किस वर्ग के लिए? दी इंग्लिश पेशेंट के लिए, माइकल ओंडाटजी। और दूसरे थे बैरी अनसवर्थ, बैरी अनसवर्थ, इनको मिला था सेक्रेड हंगर के लिए। ठीक, माइकल ओडांतजी को मिला था द इंग्लिश पेशेंट के लिए और बैरी अनवर्थ को मिला था सेक्रेड हंगर के लिए। फ्रेंड्स इस चीज़ को आप देख लीजिएगा, यहाँ आप देख लीजिए कि जो मैरी ओदांत जी थे इनका वर्क जो था द इंग्लिश पेशेंट, ये हिस्टोरियोग्राफिक मेटाफिक्शन था। और जो दूसरे थे ये बैरी अनवर्थ, इनका सेक्रेड हंगर था, हिस्टोरिकल नॉवेल था और ये थे यूनाइटेड किंगडम के, जबकि माइकल ओदांत जी जो थे वो कनाडा के थे। फ्रेंड एक पेज कवर हो गया और दूसरे पेज पे चलते हैं, सिर्फ दूसरे पेज में पूरा कंप्लीट हो जाएगा फ्रेंड्स। चलिए तो देखते हैं 1993 में किसको दिया गया। 1993 में दिया गया था रॉडी डॉयल को, रॉडी डॉयल को 1993 में रॉडी डॉयल को दिया गया था पैडी क्लार्क हा हा हा, पैडी क्लार्क हा हा हा, ये तो जो पोयम बच्चों का होता है उस टाइप से लिखा है। रॉडी डॉयल 1993, रॉडी डॉयल, ठीक, इनको बुकर प्राइज़ दिया गया, आयरलैंड के ये थे। किस वर्ग के लिए? पैडी क्लार्क हा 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 हा। 1994 में जेम्स किलमैन, 1994 में जेम्स किलमैन को how late it was, how late, James Kilman जो कि यूनाइटेड किंगडम के थे, स्ट्रीम ऑफ कॉन्शियसनेस इनकी जनरा का ना, जनरा था स्ट्रीम ऑफ कॉन्शियसनेस, और इनको, इनका जो वर्क था how late it was, how late, सही बात है, कितना लेट नौकरी मिलती है। How late it was, how late, how late, how माने कितना लेट ये मिलेगी नौकरी, उन्नीस सौ चौरानवे से अभी तक इंतज़ार कर रहे हैं पैदा होके, उसके पहले से जो लोग अभी क्वालिफाई नहीं हो पाए हैं, ठीक है। 1994 में सब क्वालिफाई होंगे, मुश्किल नहीं है कुछ भी, अगर ठान लीजिए, बस एक बार मेरा कहा मान लीजिए। चलिए 1994 में जेम्स केलमैन, जो कि how late it was how late के लिए, स्ट्रीम ऑफ कॉन्शियस के लिए इनको 1994 में बुकर प्राइज़ दिया गया। एक बार जोरदार तालियों के साथ स्वागत, वंदन एवं अभिनंदन कीजिए जेम्स केलमैन जी का, जिन्होंने 94 में बुकर प्राइज़ जीता था, how late it was how late. 1995, 1995 एक ऐसा दौर था, तब तो भारत आज़ाद हो गया था, तब क्या दौर की बात कर रहे हैं। पैट बार्कर, 1995 में पैट बार्कर जो थे, the ghost road war novel, the ghost जो रोड इन्होंने लिखा था, वार नॉवेल, वार नॉवेल लिखा था, यूनाइटेड किंगडम के ये थे और इनको पैट बा-, बार्कर को 1995 में अवार्ड दिया गया था। फिर 1996 में किसको मिला था? ग्राहम स्विफ्ट को। किस वर्क के लिए, कैसे वर्क के लिए? लास्ट ऑर्डर के लिए। ग्राहम स्विफ्ट को लास्ट ऑर्डर के लिए मिला था, नॉवेल था ये, यूनाइटेड किंगडम के ये थे। 1997 में अरुंधति रॉय, जो कि इंडिया की थी, अरुंधति रॉय, इनको इनके नॉवेल के लिए the God of small things के लिए दिया गया था बुकर प्राइज़ इंडिया। दो लोग हो गए इंडिया के, एक किसको मिला था? चलिए अब याद करके बता दीजिए जल्दी से, तो बता तो देंगे ही सलमान रुश्दी को, लेकिन कौन से ईयर में? सोचो सोचो, कौन से ईयर में? एटीन नहीं, एटीन ये हो गया 1981 में। कब मिला था? 1981 में। किसको मिला था? सलमान रुश्दी को। उनका कौन सा वर्क था? सोचिए, यही तो सोच के याद करना है, ये नहीं है कि बस वीडियो आप देखे और चल दिए याद हुआ कि नहीं। याद करके जाओ, याद करके जाओ, क्योंकि बैठ के बार बार रिवाइज करके याद करना ही तो है, तो फिर जितने जल्दी याद कर लेंगे उतना बढ़िया। सलमान रुश्दी को मिला था, मिडनाइट चिल्ड्रन के लिए मिला था, मैजिक रियलिज्म था, इंडिया के थे, ये तो हम भूलने वाले नहीं हैं सलमान रुश्दी। दूसरा अरुंधति राय को मिला था 1997 में, पहला 1981 में, दूसरा 1997 में the God of small things के लिए नोबेल इंडिया की थी अरुंधति रॉय। ठीक, इनके बारे में भी, इनकी पूरी बायोग्राफी के बारे में मैं जो है, जो इंडियन literature का क्वेश्चन आंसर सीरीज़ मैंने कराया है फाइव थाउजेंड एम सी क्यूज़ में, उसमें मैंने डिस्कस की है फ्रेंड। 5000 क्वेश्चंस को मैंने कवर किया है अपने प्रीवियस वीडियो में, लगभग 70 वीडियोस अपलोड हो चुकी हैं मेरे चैनल पे, 70 वीडियोस अपलोड हुई हैं, जिसमें 5000 क्वेश्चन आंसर सीरीज़ का टारगेट है और उसमें मैंने British literature, American literature, non British literature, Indian history, literary theory and criticism, rhetoric and prosody, सभी से एम सी क्यूज़ के फॉर्म में बहुत सारे क्वेश्चंस को मैंने डिटेल में डिस्कस किया है। सभी क्वेश्चन आंसर मैंने दिया है, तो उसको अगर आप देखना चाहते हैं तो जाएं प्लेलिस्ट में और वहाँ से आप उन सभी वीडियो को देख लें। 1997 फिर से इंडिया पे अरुंधति राय को फिर से रिपीट करते हुए the God of Small Things के लिए नोबेल इंडिया की थी और इनको बुकर प्राइज़ अवार्ड दिया गया था। तालियां तो इनके लिए भी बजी हुई होंगी। अब इयान मैकइवान, इयान मैकइवान को किस वर्ग के लिए दिया गया था अवार्ड? एम्स्टर्डम के लिए। किस वर्ग के लिए? एम्स्टर्डम के लिए। नोबेल यूके के ये भी थे, लेकिन इनका साल बदल गया था, वो साल दूसरा था, ये साल दूसरा है। मतलब अरुंधति राय को जब मिला था 1997 में, वो साल दूसरा था। मैक इवॉन को जो मिला है ये साल दूसरा है, 1998 में मिला है, ठीक। और 1999 में, 1999 में जे एम कोएट्जी को डिसग्रेस के लिए मिला था, ये साउथ अफ्रीका के थे। किसको? जे एम कोएट्जी को डिसग्रेस के लिए बुकर प्राइज़ दिया गया था। 2000, यहाँ क्वेश्चन ही जरूर आ सकता है, तीन जीरो है इसमें, टू ट्रिपल जीरो यानी 2000 में किसको बुकर प्राइज़ दिया गया। मान लीजिए यही क्वेश्चन अब की बार आ रहा है जो एग्जाम आप देखने जा रहे हैं कि 2000 में किसको बुकर प्राइज़ दिया गया था। चलिए बताइए, बताएंगे आप, फट से जवाब देंगे। मार्गरेट एटवुड। किस वर्क के लिए? The blind assassin के लिए। कैसा वर्क था? हिस्टोरिकल नॉवेल था। कहाँ के थे? कनाडा के थे। 2001 में किसको मिला? पीटर कैरी को मिला। किस वर्क के लिए? True history of, true history of the Kelly gang, true, true history of Kelly gang के लिए मिला पीटर कैरी को। 2001 में हिस्टोरिकल नॉवेल था, ऑस्ट्रेलिया के ये थे। 2002 में यान मार्टेल को मिला लाइफ ऑफ पाई के लिए। अरे ये तो पूछा ही जाता है 2002 में, ये बहुत पूछा जाता है। लाइफ ऑफ पाई कनाडा के ये थे। ये फैंटेसी एंड एडवेंचर नॉवेल था ये। इसकी मूवी भी बनी है, मूवी देख लेना, पहले वीडियो हमारी देख लो पूरा, अब तो फिनिश होने वाला है। यान मार्टेल 2002 में यान मार्टेल के लिए लाइफ ऑफ पाई, अ, जो इन्होंने लिखा था नॉवेल, इस वर्क के लिए इनको 2002 में यान मार्टेल को लाइफ ऑफ पाई के लिए बुकर प्राइज़ दिया गया। इसके बाद डीबीसी, बीबीसी लंदन होता तब भी डीबीसी पियरे जो थे 2003 में इनको दिया गया था वेर्नम गॉड लिटिल। फ्रेंड इसी तरह वीडियो आप देखते रहेंगे तो माइंड में आपके धीरे-धीरे कॉन्सेप्ट बनता जाएगा और बड़े आसानी से आपको लर्न हो जाएगा। दो तीन बार आप इसको सिर्फ रिवाइज करेंगे, पूरा का पूरा क्वेश्चन लर्न हो जाएगा। ऐसे जो लिस्ट हैं ये यूट्यूब पे कम मिलते हैं, मैं जानता हूँ कम मिलते हैं, इसलिए आ, इसको देखिए, रियल में ये इम्पोर्टेंट है हम लोगों के लिए। 2002 में यान मार्टेल को लाइफ ऑफ पाई के लिए दिया गया। ये लाइफ ऑफ पाई क्या था? फैंटेसी एंड एडवेंचर नॉवेल था, कनाडा के ये थे। 2003 में डीबीसी पियरे को Venom God Little Black comedy थी, ऑस्ट्रेलिया के ये थे। इनके लिए इसको, इस वर्क के लिए इन्हें बुकर प्राइज़ दिया गया था। फ्रेंड्स, अब बात करते हैं हम 2004 में मिले बुकर प्राइज़ को के बारे में। 2004 में बुक, 2004 में बुकर प्राइज़ किसको मिला था? एलेन हॉलिंगहर्स्ट को। किसको? एलेन हॉलिंगहर्स्ट को। किस वर्क के लिए मिला था Booker prize? The line of beauty के लिए। हिस्टोरिकल नॉवेल था। कहाँ के थे? यूनाइटेड किंगडम के थे। 2005 में फ्रेंड्स जॉन बैनविल को मिला था द सी के लिए। ये भी नॉवेल था, लेकिन ये यूके के नहीं, इंडिया के नहीं, आयरलैंड के थे। कौन? जॉन बैनविल। किस वर्क के लिए? द सी के लिए। 2006 में किरण देसाई, इंडिया की तीसरी महिला। आप तीनों लोगों के बारे में एक बार फिर से बात करता हूँ। पहला कौन था? सलमान रुश्दी। पहला, पहले कौन थे? सलमान रुश्दी थे। किस वर्ग में सलमान रुश्दी को दिया गया? ऐसे हम लिख के बताए थे ना, 1981 में सलमान रुश्दी को दी मिडनाइट चिल्ड्रन के लिए दिया गया था। मिडनाइट चिल्ड्रन कैसा जनरा था? मैजिक रियलिज्म था। ये इंडिया के थे सलमान रुश्दी और इनको 1981 में फर्स्ट बुकर प्राइज़ दिया गया। ये फर्स्ट booker prize winner थे। ठीक, दूसरे के बारे में बात करें तो वो थे अरुंधति रॉय। कौन थी? अरुंधति राय। अरुंधति राय को चलिए फट से बताइए कि अरुंधति राय को कब मिला था। आप लोग एक बार इसको कमेंट बॉक्स में बताइए। सारी चीज़ें हम यहीं डिस्कस कर देंगे तो आपको लगेगा वीडियो बड़ी हो रही है। अरुंधति राय के बारे में बताएं, उसके बाद हम 2006 में 1997 में मिला था फ्रेंड, ये समझ लीजिए अरुंधति राय को 1997 में मिला था, इसलिए आप लोग जल्दी से बताएंगे फटाफट। 1997 में अरुंधति राय को the God of small things के लिए जो नॉवेल था उसके लिए उनको मिला था। दूसरा और तीसरा इंडिया में आया था, किरण देसाई लाई थी 2006 में। किरण देसाई ने लिखा था the inheritance of loss, novel India की थी ये। Kiran Desai the inheritance of loss के लिए इंडिया के नाम, इंडिया के लोगों ने भी इंडिया का नाम रोशन किया। तीन तीन लोग। 2006 Kiran Desai the inheritance of loss के लिए इनको बुकर प्राइज़ दिया गया, ये booker prize winner रही। 2007 की विनर हैं एन इन राइट, किस वर्क के लिए? The gathering के लिए, ये आयरलैंड की थी। 2008 में अरविंदा अडिगा, क्या नाम है, कितना टेढ़ा नाम है, अरविंद, अरविंद अडिगा, ये भी इंडिया के थे। ओहो, इंडिया के थे तभी साउथ इंडियन थे क्या ये भाई?
2008 में अरविंद अदीगा को द वाइट टाइगर के लिए दिया गया बुकर प्राइज़। ये booker prize winner हैं 2008 के। फोर्थ हो गए, फोर इंडियन राइटर हो गए, फोर इंडियन आथर हो गए, नॉवेलिस्ट हो गए। द वाइट टाइगर के लिए इनको दिया गया अरविंद अडीगा को 2008 में। इसके बाद हिलरी मेंटल, एक और पा गया होता इंडिया का, नहीं हैट्रिक नहीं लगता, बीच में आयरलैंड आ गया, नहीं तो मुझे लगा हैट्रिक लगा देते सब लोग। हिलरी मेंटल को 2009 में वॉल्फ हॉल के लिए हिस्टोरिकल नॉवेल जो था उसके लिए इनको बुकर प्राइज़ दिया गया। और इसके बाद होवार्ड जैकोबसन 2010 में, अब 2010 है इसलिए इंपॉर्टेंट हो सकता है क्योंकि 2010 डिजिट अच्छा डिजिट है, तो 2010 में होवार्ड जैकोबसन को द फिंकलर क्वेश्चन के लिए बुकर प्राइज़ दिया गया। ये कॉमिक नॉवेल था, ये भी यूके के थे। चलिए अब चलते हैं नेक्स्ट पर। बस यही इतनी है फ्रेंड्स, बस इतनी ही लिस्ट है। अभी जो तीन लिस्ट है 2018, 19 और 20, उसके बारे में भी हम डिस्कस कर लेंगे अलग से। तो नेक्स्ट है वर्क 2011 में, 2010 हमने डिस्कस कर लिया, 2011 में मिला था जूलियन बार्निस के बारे में। किसको मिला था? जूनियर बार्निस को। जूलियन बार्निस को किस वर्क के लिए? The sense of an ending novel, the sense of an ending novel. Friend channel को सब्सक्राइब कर दीजिए क्योंकि ये सभी नोट्स मैं बहुत मेहनत से कलेक्ट करके आप लोगों के पास पहुंचा रहा हूं। तो एक सब्सक्राइब कर देंगे और बेल आइकन को दबा देंगे तो मुझको थोड़ा सा प्रेरणा मिलेगी। समाचार समाप्त हुए। 2012 में Hilary Mantel bring up the bodies, bring, bring up the bodies के लिए नॉवेल, हिस्टोरिकल नॉवेल था, इसके लिए इनको 2012 में हिलरी मेंटल को मिला था। और 2013 में इलिनर कैटॉन के लिए, इलिनर कैटॉन को द ल्यूमिनरीज के लिए इनको बुकर प्राइज़ दिया गया। रिचार्ड फ्लैनागन, रिचार्ड फ्लैनागन जो थे the narrow road to the deep north, the narrow road to the deep north 2014 में इनको अवार्ड दिया गया। फ्रेंड इसमें ईयर इंपॉर्टेंट है, राइटर इंपॉर्टेंट है और उन्होंने कौन सा वर्क लिखा था ये इंपॉर्टेंट है। मार्लोन जेम्स 2015 में a brief history of seven killings, a brief history of seven killings के लिए इनको दिया गया और ये था हिस्टोरिकल एक्सपेरिमेंटल नॉवेल जमाइका के ये थे। ठीक, 2016 में, 2016 में पॉल बीटी को दी सैलॉट सटारिकल नॉवेल, के लिए इनको दिया गया। और 2017 में जॉर्ज स्ट्रॉन्डर जो कि लिंकन इन दी बोराडो के वर्क के लिए इनको दिया गया बुकर प्राइज़। तो ये सब फ्रेंड कौन थे बुकर प्राइज़ विनिंग अवार्ड। एक बार फिर से बहुत जल्दी जल्दी हम बहुत तेज़ी से रिवाइज़ करेंगे कि हमको कितना याद हुआ। एक बार रिवाइज़ करना बहुत ज़रूरी है फ्रेंड्स। रिवीजन से हमको पता चलता है कि हमको कितना लर्न हुआ। अब देखिए पहली बार जब आप देख रहे थे और अब में क्या कुछ अंतर है, डिफरेंस है। 1969 में पी एच न्यूबाई को मिला था किस वर्क के लिए, समथिंग टू आंसर फॉर के लिए। 1970 में किसे मिला था, बर्नीस रूबेंस को किस वर्क के लिए, दी इलेक्टेड मेंबर्स के लिए। 1970 में रेट्रोस्पेक्टिव अवार्ड मिला था जे जी फेरेल को किस वर्क के लिए, ट्रबल के लिए। 1971 में किसे मिला, वी एस नायपॉल को मिला इन ए फ्री स्टेट के लिए। 1972 में किसे मिला, जॉन बर्जर को मिला, ये जी करके कोई वर्क है, एक्सपेरिमेंटल वर्क है। 1973 में जे जी फरेल को मिला the seize of Krishnapur 1973 में। 1973 के बाद 1974 में किसको मिला, नदीन गॉर्डिमर को और स्टैनले मिडल्टन को। नदीन गॉर्डिमर ने लिखा था द कंजर्वेशनिस्ट और हॉलीडे लिखा था 1974 में। फ्रेंड्स रिवीजन बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, जब तक आप रिवीजन नहीं करेंगे क्वेश्चन आंसर आपको ठीक से लर्न नहीं होगा। जितना ज़्यादा रिवीजन करेंगे उतना बढ़िया से लर्न होगा। 1975 में रूथ परवर झाबावाला को, 1975 में रूथ परवर झाबावाला को मिला था। ठीक फ्रेंड, 1975 में रूथ परवर झाबावाला को हीट एंड डस्ट मिला था, हिस्टोरिकल नॉवेल था। 1976 में डेविड स्टोरी जो कि सेवाइल वर्क के लिए मिला था। 1977 में पॉल स्कॉट को सेइंग ऑन के लिए मिला था। 1978 में इरिस मोडॉक को द सी द सी के लिए। 1979 में द पेनिलोप फिट्जेराल्ड के लिए ऑफ स्प्रिंग के वर्क के लिए बुकर प्राइज़ दिया गया। और 1980 में विलियम गोल्डिन को रीड्स ऑफ पैसेज के लिए दिया गया। और इसके बाद 1981 में, 1981 के पहले भी एक अवार्ड मिला था जिसको मैं अभी आप लोगों को बताया नहीं था, तो सॉरी फ्रेंड्स। 1981 के पहले ये जो आ, कौन थे, सलमान रुश्दी के पहले वो इंडिया से नहीं, रूथ परवर झाबवाला जो थी वो Indian kingdom, United Kingdom Germany से थी, लेकिन ये इंडियन राइटर में भी पढ़ाई जाती हैं रूथ परवर झाबवाला 1975 में। ठीक friends, Ruth Prawer Jhabvala Heat and Dust historical novel, ये मैं सोचा ये इंडिया से हैं, लेकिन यूनाइटेड किंगडम जर्मनी। ये फ्रेंड इसमें अब जब बात हो रही तो ये बताएँ, इनके जो हस्बैंड थे ये इंग्लैंड के थे और ये थी जर्मनी के। ठीक, तो ये जब अपने हस्बैंड से शादी करती हैं लगभग 1951 के आसपास, तो 1951 में जब इनका अपने इनके हस्बैंड से शादी हो जाती है और इनके हस्बैंड जो इंडिया में कुछ वर्क कर रहे थे, कि कोई काम कर रहे थे, यहाँ पर इनकी सर्विस थी, जॉब थी, नौकरी थी, जो भी कह लें, तो उसी नौकरी की वजह से वो यहाँ पर शिफ्ट हो गए थे 1951 में शादी के बाद रुथ परवर झाबवाला। तो ये यूनाइटेड किंगडम किंगडम के राइटर मान सकते हैं, ऑथर मान सकते हैं, लेकिन इंडिया में आने के बाद इन्होंने बहुत सारे वर्क लिखे हैं, इसलिए मैं कह रहा था कि ये इंडिया की हो सकती हैं। इंडिया में इन्होंने बहुत से वर्क लिखे हैं। तो ठीक है, चलते हैं अब आगे, बहुत ज़्यादा डिस्कस क्या करें। अब सलमान रुश्दी पे आ जाते हैं 1981 में। 1981 में किसको मिला था? सलमान रुश्दी को मिला था। किस वर्क के लिए? दी मिडनाइट चिल्ड्रन के लिए, मैजिक रियलिज्म इंडिया के थे। 1982 में मिला था थॉमस किनले, इन्होंने लिखा था शिंडलर्स आर्क। 1983 में जे एम कोएट्जी को मिला life and times of Michael K. इसके बाद 1984 में किसे मिला? Anita Bru Brookner, hotel Duke Lock. जिन्होंने पहली बार ये लिस्ट पढ़नी शुरू की है उनको ये लग रहा होगा कि पहली बार वीडियो देखने के बाद दोबारा कुछ कुछ मुझको याद हो चुका है। अगर ऐसा है तो आप ग्रेट हैं। अनीता ब्रूकर्स को होटल डी लॉक के लिए मिला था। 1985 में मिला था केरी होम के लिए, केरी हल्म के लिए the bone people, the bone people इनका वर्क था केरी हल्म का। और इसके बाद 1986 में किन किंग्सले एमिस को मिला द ओल्ड डेविल्स के लिए, द ओल्ड डेविल्स के लिए 1986 में किंग्सले एमिस को दिया गया। नेट में जो लोग सोचते हैं ना कि एक क्वेश्चन कहाँ से पूछ लेता है, सब पढ़ के जाता हूँ, कुछ समझ में नहीं आता एग्जाम में, तो क्वेश्चन यहीं से आता है। बहुत सारे क्वेश्चन इन सभी वर्क से आते हैं। 1986 में Kingsley Amis old devils, 1987 Penelope Lively, Penelope Lively moon tiger के लिए, 1988 में Peter Carey Oscar Lucinda, Oscar Lucinda के लिए, 1989 में Kazuo Ishiguro, Kazuo Ishiguro the remains of day के लिए। इसके बाद 1990 में ए एस बैट के लिए पोसेशंस के वर्क के लिए। 1991 में बेन ओकरी के लिए मिला था इनको बुकर प्राइज़। बुकर प्राइज़ दिमाग में रहना चाहिए। बुकर प्राइज़ सबसे पहले स्टार्ट किया गया था 1969 में। किसको मिला था फ्रेंड, जल्दी से बता दीजिए एक बार कमेंट बॉक्स में। पी एस निवाई को मिला था। मैजिक कहाँ गया, मैजिक रियलिज्म था ये बेन ओकरी का। 1992 की बात कर लेते हैं, ये इस पेज का लास्ट ऑथर हैं ये माइकल ओदांत जी English पेशेंट के लिए, और बैरी अनस्वार्थ जो हैं स्क्रेट हंगर, इन दोनों वर्क के लिए इनको मिला था। आप चलते हैं नेक्स्ट पेज पे फ्रेंड्स। पढ़ाई करनी है तो रिवीजन ज़रूरी है। 1993 में मिला था रूडी डॉयल को पैडी क्लार्क हा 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 के लिए। 1994 में जेम्स केलमैन को मिला था how late it was how late. ठीक फ्रेंड, स्ट्रीम ऑफ कॉन्शियसनेस था 1994 में। 1995 में पैट बार्कर थे जो घोस्ट रोड वर्क के लिए इनको मिला। ग्राहम स्विफ्ट जो कि लास्ट ऑर्डर थे, वो लास्ट ऑर्डर वाले नॉवेल के लिए इन्हें 1996 में इनको मिला। 1997 में फिर मिला, फिर मिला अरुंधति राय को the God of small things के लिए। इसके बाद 1998 में इवान मैक इवान के लिए आर्मस्टर्डम के लिए मिला। फिर 1999 में जी एम कोएट्जी के लिए डिसग्रेस वर्क है। 2000 में मिला मार्गरेट एटवुड को the blind assassin, the blind assassin historical work था। इसके बाद 2001 में फ्रेंड मिला किसको? 2001 में किसे मिला? पीटर कैरी को। किस वर्क के लिए? True history of Kelly gang, true history of Kelly gang. Friend आप दोबारा पढ़ रहे होंगे तो आपको लग रहा होगा कि सच में हमें कुछ पहले से तो बेटर याद हो ही चुका है। 2002 में Yann Martel life of Pi, ये सब हमने डिस्कस कर चुका, कर लिया है पहली बार में। 2002 में यान मार्टेल को लाइफ ऑफ पाई के लिए बुकर प्राइज़ दिया गया था। टू थाउजेंड थ्री में डीबीसी पियरी को वेरनम गॉड लिटिल के लिए दिया गया। और इसके बाद 2004 में एलन हॉलिंगहर्स्ट के लिए, हॉलिंगहर्स्ट के लिए line of the line of beauty. और 2005 में John Melville the sea work के लिए दिया गया। 2006 में किरण देसाई जो कि इंडिया की थी, the inheritance of loss 2006 में the the inheritance of lost India की थी और इनको ये मिला। फिर 2007 में एन इनराइट, एन इनराइट जो थी उनको गैदरिंग के लिए मिला। और 2008 में अरविंद अडिगा जो कि द वाइट टाइगर वर्क इन्होंने लिखा था उसके लिए इनको मिला था। इसके बाद अरविंद अडिगा के बाद 2009 की बात कर लेते हैं। 2009 में हेनरी मेंटल को मिला वॉल फॉल के लिए हिस्टोरिकल नॉवेल के लिए। 2010 में Howard Jacobson the Finkler's question comic novel था। इसके बाद 2011 में Julian Barnes the sense of an ending novel था ये, ठीक, जूलियन बर्नेस 2011 में। इसके बाद 2012 में हिलरी मेंटल जो bring up the bodies, bring up the bodies work के लिए इनको बुकर प्राइज़ दिया गया। इसके बाद 2013 में एलिनोर कैटन, एलिनोर कैटन को किस वर्क के लिए मिला था फ्रेंड्स? इस वर्क के लिए लुमिनरीज के लिए मिला। और इसके बाद 2014 की बात करते हैं। 2014 में रिचार्ड फ्लैंगन के लिए the narrow road to the deep north historical novel Australia के थे। और 2014 में मार्लोन जेम्स जो कि a brief history of seven killings इन्होंने लिखा है, मार्लोन जेम्स ने 2015 में। ठीक फ्रेंड्स, इसके बाद बात करते हैं 2016 पॉल ब्यूटी। 2016 में पॉल ब्यूटी ने हाँ, बुकर प्राइज़ जीता था। उनका वर्क था the sell sell out sell out satirical novel था। और 2017 में जो थे जॉर्ज सैंडर्स जॉर्ज सैंडर्स को Lincoln in the Bardo Lincoln in the Bardo work के लिए 2014 में man Booker prize Booker prize winning award Booker prize winning award दिया गया था। तो ये थी लिस्ट फ्रेंड। अगर चैनल आपको ये इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें। और फ्रेंड, अब हम बात कर रहे थे बुकर प्राइज़ की, और ये बुकर प्राइज़ अभी इसमें कवर हो चुका है, ये चीज़ें आपने जान ली हैं। इसमें मैंने 2018, 19 और 20 ये तीन ईयर्स के नहीं बताए हैं। इसको आप कमेंट बॉक्स में विकीपीडिया, गूगल से सर्च करके मुझे बताएं, ताकि आपको मुझे ये लगे कि आपने जो है पूरी वीडियो देखी है और उसको ठीक से लर्न किया है और कुछ आप एक्टिव हैं पढ़ने के लिए, नेट और जेआरएफ क्वालिफाई करने के लिए आप एक्टिव हैं। तो 2019, 18 और 20 इन तीनों ईयर्स के booker prize winner के आ, सभी ऑथर्स, उसकी टाइटल, जेनरा और कंट्री ईयर के साथ आप लोग मुझको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं। फ्रेंड्स, अब की बार इसके बाद मैं पुलित्ज़र अवार्ड, जो पुलित्ज़र अवार्ड जितने लोगों को मिला है उसकी पूरी लिस्ट फ्रेंड मैंने वो पोएट लारीड की लिस्ट अपलोड कर दी है इंडियन literature से, मैं एमसीक्यूज़ के फॉर्म में अपलोड कर दिया हूँ। लिटरेरी थियरी एंड क्रिटिसिज्म पर क्वेश्चंस अपलोड हो चुकी हैं। फ्रेंड्स, अगर आपको अच्छा लग रहा हो या अगर आपको सभी क्वेश्चन आंसर के सीरीज़ में एमसीक्यूज़ के फॉर्म में क्वेश्चन आंसर पढ़ना है तो प्लीज़ हमारे literature नाम से एक प्लेलिस्ट है, वो आप जाएं और वहाँ पर प्लेलिस्ट को सर्च करके सभी वीडियो को देख लें। बहुत ही यूज़फुल वीडियोज़ होंगी friends. Thank you so much.